नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों BSSC inter level, देखिए BSSC inter level का खतरे की घंटी आपको पता है बज चुका है। अब जो है काम शुरू हो चुका है, हमारा एग्जाम डेट जो है कभी भी आ सकता है, ठीक है। अब आप सभी लोग दोस्तों तैयार हो जाइए, सेट लगाना और अपने आप को बेहतर कीजिए। जितना भी आपका स्कोर आ रहा है, जैसे आपको पता है 75 क्वेश्चन हमारा जो है जीएस का है और 75 आपका जो है मैथ और प्लस रीजनिंग का है, तो आपको 150 क्वेश्चन देखने को मिलेगा। और आज हम देखने वाले हैं ज्ञान बिंदु जीएस एकेडमी का जो प्रैक्टिस सेट निकाला गया था और आपका प्लेटफार्म का वॉल्यूम 2 भी आपका सेट आ गया है। मार्केट में बहुत बेहतरीन सेट आया हुआ है, बहुत सारा उसको आपको करवाया जाएगा। बस आप जो है सेट कंटिन्यू बेसिस पे आप लगाना शुरू कर दीजिए, टाइम आपको अधिक अब नहीं मिलने वाला, ठीक है। यह जो है आपका सेट है, सेट नंबर 12 है, इसके पहले का सेट नंबर हमने 11 अपलोड कर दिया था। आप चाहें तो इसका जो है प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। अब इसमें देखिए मैथ और रीजनिंग का प्रश्न है, तो आराम से आप जो है ग्रुप में ज्वाइन होकर बनाएंगे ये सब क्वेश्चन और वो भी डिस्कशन के साथ बनाएंगे। चलिए दूसरा हमारा है कि क्या जो है किस देश की मुद्रा है, बताइएगा। एक एक क्वेश्चन आपको देखना है और सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। देखिए क्यात की बात करते हैं तो ये आपका म्यांमार की मुद्रा है, ऑप्शन नंबर जो है हमारा बी सही आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे देखें तो दोस्तों यहाँ पर क्यूबा भी दिया गया है, तो क्यूबा देश की मुद्रा क्या है, तो क्यूबाई पेसो है। क्या है? क्यूबाई पेसो। और यहाँ पे देखिए कनाडा भी दिया गया है, कनाडा की बात करते हैं तो कैनेडियन डॉलर है। क्या है? Canadian dollar. और डेनमार्क की भी याद करेंगे दोस्तों हम तो डेनिश क्रोन है। क्या है? Danish krone. चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का संबंध किसके विकास से है? स्वर्णिम चतुर्भुज, देखिए इसका सही उत्तर देखेंगे तो ये आपका राजमार्ग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है डी राइट होगा। वे प्रमुख सड़कें जिन्हें केंद्र सरकार द्वारा निर्मित एवं अनुरक्षित है ना, अनुरक्षित किया जाता है, राष्ट्रीय महामार्ग के नाम से भी हम इसको जानते हैं। आगे प्रश्न है, श्रीलंकाई युद्ध गृह युद्ध के संदर्भ में एलटीटीई में पहले टी का अर्थ क्या है? पहले टी का अर्थ क्या है? देखिए इसका आंसर देखेंगे तो आपका जो है टाइगर्स हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पर सी सही आंसर हो जाएगा, टाइगर्स, ठीक है। और इसका अगर आप देखेंगे तो स्थापना जो है वर्ष 1976 में किया गया था, वर्ष 1976 में। निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया है? करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा उनहत्तरवां संविधान संशोधन, ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पर बी राइट होगा। अब देखिए उनहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में संघ शासित प्रदेश दिल्ली का नाम परिवर्तन कर राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र किया गया। साथ ही दिल्ली के लिए विधानसभा तथा मंत्रिमंडल की व्यवस्था भी किया गया था। आगे क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आगे देख लेते हैं।
नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तरंग जो है निर्वात में संचरण कर सकती है? देखिए संचरण दोस्तों कर सकती है, इसका सही आंसर आप टेन का देखेंगे विद्युत चुंबकीय तरंग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है टेन का हमारा सी सही होगा। देखिए अब इसको समझिएगा अच्छे तरीके से। वे तरंगे जिसके संचरण के लिए भौतिक माध्यम आवश्यक नहीं होती है विद्युत चुंबकीय तरंग कहलाती है, जैसे प्रकाश तरंग, रेडियो तरंग, गामा किरण, अवरक्त किरण। ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। चीनी यात्री ह्वेनसांग ने भारत का भ्रमण किया था। देखिए भारत का भ्रमण आप देखेंगे दोस्तों तो हर्षवर्धन के शासनकाल में चीनी यात्री हर्षवर्धन ने जो, जो आपका ह्वेनसांग ने है भारत का भ्रमण किया था हर्षवर्धन के शासनकाल में। आंसर जो है यहाँ पर सी सही होगा। देखिए छह सौ उनतीस एडी यानी इस ईस्वी में ह्वेनसांग भारत आया था। वो लगभग पंद्रह वर्ष तक जो है भारत में रहा था। पंद्रह वर्ष तक लगभग भारत में वो आपका रहा था। आगे हमारा प्रश्न है कि छह सौ केजी का कोई पिंड तीस मीटर प्रति सेकंड के वेग से चल रहा है, यदि प्रतिरोधी बल लगाकर इसे 150 एम है ना 50 मीटर की दूरी पर रोक लिया जाए तो बल का मान क्या होगा? इस अवधि में प्रतिरोधी बल द्वारा किए गए प्रतिरोधी कार्य की गणना करके बताना है। देखिए इसका सही आंसर देखेंगे तो आपका जो है यहाँ पर सी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट प्रश्न है, एक व्यक्ति 10 किलोमीटर प्रति घंटा की एक समान गति से साइकिल चलाकर एक पुल को 90 सेकंड में पार करता है, पुल की लंबाई क्या? ये आपका मैथ का प्रश्न है, ठीक है, आराम से इसको बनाइएगा आप सभी लोग। और देखिए ग्रुप में आपको ज्वाइन कैसे होना है, क्या इसका प्रोसेस है, आपको करना क्या है दोस्तों। देखिए अगर आपको सेट लगाना है तो पहले आप ग्रुप में ज्वाइन होकर सेट बनाइए, डिस्कशन देखिए, उसके बाद आप वीडियो को देखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। ये रहा WhatsApp number eight seven five six five four six five double three. आप इस पर जो है BSSC inter level लिख करके मैसेज कर दीजिए, आपको जानकारी मिल जाएगा। अगला प्रश्न है रिंगल रिंगेल मैन है ना, रिंगेल मैन स्केल का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके घनत्व मापक मापन में होता है? देखिए इसका सही आंसर देखेंगे तो आपका धुआं हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है ए राइट होगा। दूध के घनत्व को लैक्टोमीटर द्वारा दोस्तों यहाँ पे हम मापते हैं। कृत्रिम मौसम उत्पन्न करने वाले यंत्र को जो है साइटोट्रॉन कहते हैं। अगला है, बोला कि अल्लाह रखा खां जो है किस वाद्य यंत्र के प्रसिद्ध वादक हैं? अल्लाह रखा। देखिए बहुत ज़्यादा फेमस क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चन आपका एक प्रश्न आ ही जाता है। तबला वादक से आपके संबंध है, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो डी राइट होगा। देखिए जाकिर हुसैन और गुदई महाराज, किशन महाराज, फयाज खां और सुखविंदर सिंह, ये सब जो है तबला के प्रसिद्ध वादक हैं, ये आप अच्छे से याद रखिएगा। सरोद का भी कुछ देख लेते हैं। सरोद का देखेंगे तो अजमल अली खां, जरीन दारूवाला, विश्वजीत राय चौधरी, ये सब जो है सरोद से संबंधित हैं। और क्या दिया गया है, सितार दिया गया है। सितार भी हम देख लेते हैं। सितार देखेंगे तो पंडित रविशंकर उसके बाद वंदे हसन है, विलायत खां है, ये सब जो है सितार से संबंधित हैं। संतूर का भी दिया गया है, तो संतूर का देखेंगे तो शिव कुमार शर्मा और भजन सोपोरी, ये सब जो है संतूर से संबंधित हैं। चलिए आगे हमारा प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर हम देख लेते हैं आगे हमारा क्या दिया गया है, इक्कीस नंबर। देखिए इक्कीस बोला कि संसद के सत्रावसान की घोषणा किसके द्वारा की जाती है? ये किसके द्वारा किया जाता है? देखिए राष्ट्रपति के द्वारा ये आपका किया जाता है, डी इसका राइट होगा। संसद के किसी सत्र का समाप्त होना सत्रावसान कहलाता है। सत्रावसान राष्ट्रपति द्वारा घोषित किया जाता है तथा स्थगन पीठासीन अधिकारी द्वारा जो है घोषित किया जाता है। यह पॉइंट आप अच्छे से याद रखिएगा। देखिए वर्ष में तीन बार जो है संसद के सत्र जो है आयोजित होते हैं। बजट सत्र जो कि जनवरी फरवरी से मई, मानसून सत्र जो है आपका जुलाई से सितंबर, और शीतकालीन जो सत्र है दोस्तों ये आपका नवंबर से दिसंबर के बीच में ये आपका आयोजित होता है। प्रथम विश्व युद्ध में अमेरिका कब जो है शामिल हुआ था? अमेरिका कब शामिल हुआ था बताइएगा। तो इसका उत्तर देखेंगे तो 6 अप्रैल 1917 हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है ए राइट होगा, 6 अप्रैल 1917। निम्न में से किस नियमानुसार अच्छे अवशोषक ही अच्छे उत्सर्जक होते हैं तथा बुरे अवशोषक जो है बुरे उत्सर्जक होते हैं? बताइए क्या होगा इसका उत्तर। इसका सही आंसर देखेंगे तो किरचॉफ का नियम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है डी राइट होगा। यदि अंधेरे में एक काली एवं सफेद वस्तु को समान ताप पर गर्म करके रखा जाए तो चिरकॉप है ना, तो दोस्तों यहाँ पर जो है किरचॉफ नियम के अनुसार अंधेरे में काली वस्तु जो है अधिक चमकेगा। ये है किरचॉफ का नियम। आगे हमारा क्वेश्चन क्या है, केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने 10 मार्च 2023 को खेलो इंडिया 10 का दम टूर्नामेंट का उद्घाटन कहां पर किया है? देखिए इसका सही आंसर आप 27 का देखेंगे तो नई दिल्ली हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है 27 का बी राइट होगा, नई दिल्ली। आगे क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। अगला कि क्षोभ मंडल की औसत ऊंचाई कितनी है? देखिए क्षोभ मंडल की औसत ऊंचाई आप देखेंगे तो ये आपका इनमें से कोई भी नहीं होगा। अब इसको समझिएगा। देखिए क्षोभ मंडल की जो औसत ऊंचाई है दोस्तों ये आपका तेरह किलोमीटर हो जाएगा। क्या होगा? तेरह किलोमीटर। हमारा वायुमंडल पांच परतों में विभाजित है जो आपका पृथ्वी की सतह से आरंभ होता है। क्षोभ मंडल पहला, फिर समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल। ठीक है, तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। आगे हमारा है कि एक ध्वनि स्रोत 400 हर्ट्ज आवृत्ति और 2.5 एम तरंग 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 दैर्ध्य की तरंगे भेजता है, ध्वनि तरंगों की चाल क्या होगी? तो इसका सही आंसर आप देखेंगे तो आपका 1000 मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है 30 का सी सही होगा।
निम्नलिखित में से किस रेलवे स्टेशन में दुनिया का सबसे लंबा प्लेटफार्म है? देखिए इसका सही आंसर आपका तैंतीस का क्या होगा बताइएगा। तो ये आपका हो जाएगा श्री सिद्धारूढ़ा स्वामी जी हुबली स्टेशन होगा। ऑप्शन नंबर जो है तैंतीस का हमारा डी राइट आंसर हो जाएगा। तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। आगे हमारा क्वेश्चन है कि विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय डैश में स्थित है। देखिए विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय आप देखेंगे तो ये आपको जेनेवा में देखने को मिलता है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। अब देखिए इसका स्थापना कब हुआ था, ये आपके लिए जरूरी है। एक जनवरी में दोस्तों इसका स्थापना हुआ है और उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ है। और डब्ल्यूटीओ की सबसे बड़ी निर्णायक संस्था की बात करते हैं तो सदस्य देशों के मंत्रियों का सम्मेलन है, जिसकी बैठक प्रत्येक दो वर्ष पर होता है। आगे प्रश्न है कि भारतीय संविधान के किस भाग में आपातकाल संबंधी उप, उपबंध जो है किया गया है, आपातकाल संबंधी। तो ये आपका 18 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है डी राइट आंसर हो जाएगा। अनुच्छेद तीन सौ बावन से लेकर के 360 तक जो है इसमें आपका उपबंध किया गया है भाग 18 में, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39। ये आपका बोल रहा है कि निम्नलिखित में सबसे प्रबल ऑक्सीकारक एजेंट कौन सा है? ऑक्सीकारक एजेंट कौन सा है बताइएगा। तो देखिए इसका सही उत्तर देख हो जाएगा आपका फ्लोरीन होगा। क्या होगा? फ्लोरीन। ऑप्शन नंबर जो है डी राइट होगा। फ्लोरीन सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व है। यह हैलोजन समूहों से, हैलोजन समूह में सर्वाधिक अभिक्रियाशील तत्व है। निम्नलिखित में से किस वर्ष बंगाल विभाजन की घोषणा किया गया था? देखिए बंगाल विभाजन की घोषणा कौन से वर्ष में किया गया है? तो 1905 ईस्वी में किया गया है। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो ए राइट होगा। बंगाल विभाजन के विरोध जो है स्वरूप स्वदेशी आंदोलन चलाया गया था, ठीक है। वर्ष 1906 ईस्वी में ढाका में मुस्लिम लीग का जो है स्थापना हुआ था, ये भी आपको पॉइंट अच्छे से याद रखना है। जम्मू कश्मीर में भारतीय सेना ने 9 मार्च 2023 को किस जिले में सबसे ऊंचा प्रतिष्ठित राष्ट्रीय ध्वज जो है स्थापित किया है? राष्ट्रीय ध्वज। देखिए इसका उत्तर देखेंगे तो आपका जो है डोडा जिला हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है बयालीस का बी राइट होगा। देखिए डोडा जिले में सबसे ऊंचा तिरंगा की बात करते हैं तो 100 फीट ऊंचे खंभे पर जो है लगाया गया है 100 फीट, ठीक है, 100 फीट अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट हमारा देखेंगे, बोला कि वैसे रासायनिक अभिक्रिया को क्या कहते हैं जिसमें ताप की उत्पत्ति होती है, जिसमें ताप की उत्पत्ति होती है। इसका सही उत्तर हमारा देखा जाए तो क्या होगा बताइएगा। इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया हो जाएगा। डी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इससे जो है वातावरण का ताप जो है बढ़ जाता है।
चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आगे देख लेते हैं। मंगल पांडे का संबंध किस नेटिव इन्फेंट्री से था? बेहतर क्वेश्चन है, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है आपका। देखिए इसका उत्तर आप सभी को पता है, चौंतीसवां बंगाल नेटिव इन्फेंट्री हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है सैंतालीस का जो है सी होगा। अब इसको समझते हैं। देखिए उनतीस मार्च को, उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे ने बैरकपुर में गाय की चर्बी मिले कारतूस को मुंह से काटने से मना कर दिया तथा उन्होंने लेफ्टिनेंट बाग एवं मेजर ह्यूसन को गोली मार दिया था। आठ अप्रैल आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को जो है फांसी दे दिया गया था। अगला है कि नेपाल के तीसरे उपराष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है राम सहाय प्रसाद यादव को बनाया गया है। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किस राज्य में राज्यसभा सदस्यों की जो संख्या है न्यूनतम है? न्यूनतम है दोस्तों बताइएगा, तो ये आपका कर्नाटक हो जाएगा। क्या होगा? कर्नाटक। देखिए राज्यसभा में सदस्यों की जो कुल संख्या है दोस्तों महाराष्ट्र में 19, तमिलनाडु में 18, बिहार में 16 और कर्नाटक में 12 है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है? अगला है कि मैरी कॉम संबंधित है किससे? ये सभी को पता है कि मैरी कॉम जो है दोस्तों ये किससे संबंध रखती हैं? तो ये बॉक्सिंग से संबंध रखती हैं। ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पर बी राइट होगा। मैरी कॉम आठ बार विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में पदक जीता है। वर्तमान में मैरी कॉम राज्यसभा में मनोनीत सदस्य भी हैं। आगे हमारा क्वेश्चन है, किसी तत्व में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉनों की संख्या 18, 16 तथा 16, इसका प्रतीक कौन सा है? देखिए इसका प्रतीक आप देखेंगे तो आपका जो है बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। आगे प्रश्न है, डैश और लद्दाख दो भारतीय गंतव्य है जिन्होंने टाइम पत्रिका द्वारा जारी वर्ष 2023 के लिए विश्व के महानतम स्थलों की सूची में जगह बनाई है। देखिए इसका सही आंसर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर दोस्तों संतावन का जो है मयूरभंज हो जाएगा, बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मयूरभंज। निम्नलिखित में से किस राज्य में काली मृदा जो है मुख्य रूप से पाई जाती है? देखिए काली मृदा दोस्तों आप देखेंगे तो ये आपका महाराष्ट्र हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पर बी राइट होगा, महाराष्ट्र। काली मृदा कपास की खेती के लिए उचित समझी जाती है, इसलिए इसे जो है काली कपास मृदा के नाम से भी हम इसे जानते हैं। आगे प्रश्न है कि किस राज्य सरकार ने हाथियों की सुरक्षा के लिए गजमित्र नामक एक अनूठी जो है पहल शुरू किया है? उत्तर देखेंगे तो आपका पश्चिम बंगाल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी सही होगा। अब इसको समझते हैं। देखिए मानव हाथी संघर्ष की बढ़ती घटनाओं की जांच करने के लिए पश्चिम बंगाल द्वारा जो है गजमित्र यानी हाथियों के मित्र नामक एक अनूठी मानव नेतृत्व वाली जो है पहल शुरू किया है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, बोल रहा है कि कांच बनाने में उपयोग आने वाला सबसे मुख्य घटक कौन सा है। सबसे मुख्य घटक आप देखेंगे तो यह आपको हो जाएगा सिलिका होगा। क्या होगा? सिलिका। ऑप्शन नंबर जो है सी सही आंसर हो जाएगा सिलिका। निम्नलिखित में से कौन सा नगर हड़प्पा सभ्यता का बंदरगाह नगर था? हड़प्पा सभ्यता का बंदरगाह नगर था। तो देखिए इसका सही आंसर आप पैंसठ का देखेंगे तो आपका हो जाएगा लोथल होगा। क्या होगा? लोथल। देखिए लोथल दोस्तों आपको गुजरात में भोगवा नदी के तट पर स्थित देखने को मिलता है। हड़प्पा सभ्यता के अधिकांश नगर जो है दो भागों में विभाजित थे, लेकिन धौलावीरा नगर जो है तीन भागों में विभाजित था। धौलावीरा तीन नगर में जो है विभाजित था। भारत में अभियुक्त को दी गई फांसी की सजा को निरस्त करने का अधिकार जो है किसके पास है? ये किसके पास है? तो ये आपको राष्ट्रपति के पास देखने को मिलता है। ऑप्शन नंबर जो है सी होगा। अब देखिए अनुच्छेद बहत्तर आप सभी को पता है कि अनुच्छेद बहत्तर द्वारा जो है राष्ट्रपति को दोषी करार दिए गए व्यक्ति को क्षमा करने की शक्ति जो है प्राप्त है। आगे क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, बोला है कि गैमेक्सिन, डीडीटी और ब्लीचिंग पाउडर जो है महत्वपूर्ण यौगिक किसका, ये किसका एक तरीके से महत्वपूर्ण यौगिक है? तो इसका उत्तर आप देखेंगे उनहत्तर का, तो आपका हो जाएगा क्लोरीन के। क्या होगा? क्लोरीन। ऑप्शन नंबर जो है ए करेक्ट आंसर हो जाएगा क्लोरीन। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, प्रत्येक वर्ष विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है कब? देखिए विश्व पृथ्वी दिवस आप सभी को पता है कब मनाते हैं, बताइएगा। देखिए ये हम मनाते हैं 22 अप्रैल के दिन मनाते हैं। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो डी राइट होगा। अब दोस्तों आप सभी को पता है कि 21 जून को हम मनाते हैं अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, जो कि ये भी आपको एग्जाम में देखने को मिलता है। अब देखिए 22 जुलाई भी दिया गया है, तो 22 जुलाई को मनाते हैं मस्तिष्क दिवस, विश्व मस्तिष्क दिवस रूप में मनाते हैं 22 जुलाई को। भारत में राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस आप देखेंगे तो ये 7 अगस्त के दिन मनाते हैं। ऑप्शन नंबर जो है डी राइट आंसर हो जाएगा। भारत में हर साल 7 अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस के रूप में भी हम मनाते हैं। आगे है कि नई आर्थिक नीति कब जो है घोषित किया गया है? नई आर्थिक नीति तो ये कब किया गया है? तो 24 जुलाई 1991 में ये आपका किया गया है। ऑप्शन नंबर आपका जो है सी सही आंसर हो जाएगा, 24 जुलाई 1991। स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में विश्व धर्म संसद को कब जो है संबोधित किया था? कब इसको जो है संबोधित किया है? इसका सही आंसर देखेंगे 76 का, तो हमारा अठारह सौ तिरानवे हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पर बी राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ तिरानवे में। मिश्र धातु में किस पदार्थ के संयोग से निष्कलंक इस्पात यानी स्टेनलेस स्टील चुंबकीय अचुंबकीय हो जाता है? अचुंबकीय हो जाता है। देखिए इसका उत्तर देखेंगे तो आपका ये निकेल होगा। क्या होगा? निकेल। ऑप्शन नंबर जो है सी राइट आंसर होगा।
भारतीय संविधान का कौन सा भाग जो है संविधान की आत्मा कहलाता है? बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। देखिए संविधान का आत्मा आप देखेंगे दोस्तों तो ये आपका उद्देशिका हो जाएगा। क्या होगा? उद्देशिका। देखिए संविधान के अनुच्छेद 32 संवैधानिक उपचारों का अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना को ही हम उद्देशिका भी कहते हैं। 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा ने उद्देश्य प्रस्ताव को जो है पारित किया था 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। चुंबकीय पर आधारित चिकित्सा तकनीक है, तो इसका सही उत्तर देखेंगे तो आपका एमआरआई हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी होगा। देखिए एमआरआई द्वारा शरीर के अंगों का चित्र प्राप्त करने हेतु प्रबल चुंबकीय क्षेत्र तथा रेडियो तरंगों का प्रयोग किया जाता है। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है राष्ट्र संघ का सदस्य नहीं बना है? देखिए राष्ट्र संघ का सदस्य नहीं बना है तो संयुक्त राज्य अमेरिका दोस्तों ये आपका नहीं बना है, बाकी फ्रांस हो जाएगा, इंग्लैंड हो जाएगा और चीन भी इसमें आपका शामिल है। देखिए राष्ट्र संघ की स्थापना हुआ कब था? तो 10 जनवरी 1920 को किया गया था और इसका मुख्यालय जो है आपको यहाँ पे जेनेवा में देखने को मिलता है। कहाँ पर दोस्तों? जेनेवा में देखने को मिलता है। पृथ्वी के भूपर्पटी पर किस तत्व का प्रतिशत जो है सर्वाधिक है? वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन आपका एग्जाम में आता है। देखिए सर्वाधिक अगर आपसे पूछा जाए तो आप मारिएगा दोस्तों ऑक्सीजन है। ऑक्सीजन जो है दोस्तों आपका यहाँ पे 46.60 है। उसके बाद देखेंगे तो आपका जो है सिलिकॉन है जो कि आपका 27.72% है। उसके बाद आप एल्यूमिनियम की बात कर लेते हैं तो 08.13% है। और नाइट्रोजन है ना, नाइट्रोजन की जो आपका मात्रा देखने को मिलता है आप कमेंट करके बताइएगा। चौथे पे आपका देखिए लोहा आता है, लोहा की बात करते हैं तो आपका 0.00% है। आगे हमारा प्रश्न क्या है, अठारह सौ सत्तावन से उनसठ का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम पुस्तक के लेखक कौन है? देखिए पुस्तक के लेखक आप देखेंगे तो कार्ल मार्क्स और एफ एंगल्स हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर जो है ए राइट आंसर हो जाएगा। इसे नई यॉर्क डेली ट्रिब्यूनल ट्रिब्यून के लिए जो है लिखा गया था। निम्न में से किस राष्ट्रपति का निधन उनके कार्यकाल के समय हो गया है? उनके कार्यकाल के समय हो गया है, बताइएगा आंसर क्या होगा। देखिए इसका सही आंसर देखेंगे तो फखरुद्दीन अली अहमद, ऑप्शन नंबर जो है आपका तिरानवे का डी राइट होगा। जो इनका कार्यकाल रहा है दोस्तों वर्ष 1974 से लेकर के 77 के बीच जो है इनका कार्यकाल रहा है फखरुद्दीन अहमद अली का, ठीक है। और भारत के प्रथम राष्ट्रपति आप सभी को पता है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का कार्यकाल जो है 1950 से बासठ तक रहा है।
नेक्स्ट है कि कनिष्क राजा थे कहाँ के? जो कनिष्क राजा थे दोस्तों ये कहाँ के थे? तो इसका सही उत्तर देखेंगे तो कुषाण वंश के थे, ऑप्शन नंबर जो है ए राइट होगा। ठीक है, कुषाण वंश। नेक्स्ट है कि बोला है कि उस शब्द का चयन करें जो भिन्न है, तो कौन सा इसमें भिन्न है बताइएगा। ये आपका रीजनिंग का प्रश्न है, तो डगम गाना जो है ये आपका अलग है। बिस्मिल्लाह खां को, बिस्मिल्लाह खां कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? देखिए मैंने अभी आपको बताया ना कि जो वाद्य यंत्र है यहाँ से आपका क्वेश्चन एक आता है, तो इसका सही आंसर देखेंगे तो यह शहनाई से संबंधित है, ऑप्शन नंबर जो है सी सही होगा। अली अहमद, हुसैन खां, दयाशंकर जगन्नाथ, ये सब जो है शहनाई से संबंधित हैं। ठीक है, सारंगी भी देख लेते हैं। सारंगी से आप देखेंगे तो उस्ताद बिंदु खां, सुल्तान खां और रमेश मिश्रा जो है ये सब आपके सारंगी से संबंधित हैं। और क्या दिया गया है जिससे आपका इंपॉर्टेंट जो आपका क्वेश्चन होता है जिसे आप देखेंगे तो पखावज भी दिया गया है, तो गोपाल दास, उस्ताद रहमान खां, ये सब जो है आपके पखावज से संबंधित हैं। और देखेंगे तो सरोद से आपके जो इम्पोर्टेंट होता है सरोद वादक अजमद अजमद अली खां। आगे क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत के संविधान के उद्देशिका यानी प्रस्तावना के बारे में निम्नलिखित में से कौन आपका सही है? इनमें से आपका कौन सही है? देखिए उद्देशिका स्वयं न्यायालय में परिवर्तनीय नहीं है, यही दोस्तों हमारा जो है सही आंसर हो जाएगा। एक सेकेंड, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए दिया गया है तो ए बी सी दिया गया है, है ना, तो बी को भी हम पढ़ेंगे। देखिए उद्देशिका उन उद्देश्यों को बताती है जिसे संविधान स्थापित करना और आगे बढ़ाना चाहता है। सी जो है उद्देशिका उस स्रोत को इंगित करती है जहां से संविधान अपना प्राधिकार जो है प्राप्त करता है। तो तीनों हमारा जो है सही है। एक जलीय विलयन लाल लिटमस विलयन को नीला कर देता है। निम्नलिखित में से किसके विलयन को आधिक्य में मिलाने पर यह जो है परिवर्तन उल्टा हो जाता है? देखिए इसका सही आंसर आप देखेंगे तो आपका हाइड्रोक्लोरिक अम्ल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है डी राइट आंसर होगा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। आगे प्रश्न है, बोला कि ब्रेंटलैंड रिपोर्ट जो सतत विकास के संदर्भ में है इसका शीर्षक क्या है? इसका उत्तर देखेंगे तो आपका our common future हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है नौ का हमारा सी राइट होगा। चलिए आगे हमारा क्वेश्चन क्या है, देखिए बोला कि गोपेन खान किस लिए प्रसिद्ध है? देखिए गोपेन खान की बात करते हैं तो ये आपका किसके लिए प्रसिद्ध है? देखिए ग्यारह का हो जाएगा टीन की खान होगा, क्या होगा? टीन की खान, ऑप्शन नंबर जो है ग्यारह का ए राइट होगा। गोपेन खान विश्व के सबसे बड़े टीन उत्पादन खान माना जाता है। पंडित चंद्रनाथ मिश्र जो है अमर डैश से संबंधित है, वो किससे संबंध रखते हैं? तो पंद्रह का जब सही उत्तर देखेंगे तो आपके साहित्य ये संबंध रखते हैं, ऑप्शन नंबर जो है पंद्रह का सी सही उत्तर हो जाएगा साहित्य।
अगला है कि वित्त आयोग के संदर्भ में गलत कथन चुन करके बताइए। गलत, देखिए वित्त आयोग द्वारा जो है की गई सिफारिशें राष्ट्रपति पर बाध्यकारी होता है, यही हमारा गलत है। बाकी वित्त आयोग के अध्यक्ष पद के लिए योग्यता जो है संविधान में निर्धारित किया गया है। अभी तक पंद्रह वित्त आयोग का गठन जो है किया जा चुका है और संविधान के अनुच्छेद दो सौ अस्सी के अनुसार वित्त आयोग का जो है गठन किया जाता है, ये भी आपको अच्छे से याद है। आगे क्वेश्चन हमारा क्या है देख लेते हैं दोस्तों। आगे आप देखेंगे मानव मस्तिष्क के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, क्या हमारा इसमें सही है। देखिए इसमें सही के बारे में पूछ रहा है उन्नीस नंबर, तो आपका उत्तर जो है उन्नीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए मस्तिष्क हृदय गति को नियंत्रित रखने के लिए जो है उत्तरदायी है, यह शरीर के संतुलन के लिए जो है उत्तरदायी है, यानी आप बोल सकते हैं दोनों हमारा सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी पार्टी या संगठन डॉक्टर अंबेडकर द्वारा स्थापित नहीं किया गया था? स्थापित नहीं किया गया था। देखिए दलित समाज शोषण मुक्ति मोर्चा मंच ये आपका नहीं किया गया था, बाकी समता सैनिक दल किया गया था, स्वतंत्र मजदूर संघ किया गया था, the Republican Party of India भी दोस्तों यहाँ पर किया गया था। अगला कि अंतः श्वसित वायु तथा उच्छ्वसीय वायु में ऑक्सीजन का प्रतिशत जो है कितना होता है, तो यह आपका होता है इक्कीस परसेंट और सोलह दशमलव चार परसेंट होता है। Option number A right answer होगा। मानव में होने वाली वंशानुगत बीमारी डाउन सिंड्रोम किस कारण से होती है? ये कौन से कारण से होता है? देखिए ये आपका होता है गुणसूत्र इक्कीस के त्रिगुणन के कारण होता है। ऑप्शन नंबर देखेंगे पच्चीस का, तो यहाँ पर सी सही आंसर हो जाएगा। आगे हमारा क्वेश्चन है, बोला खिलाफत, सॉरी सत्ताईस नंबर बोला कि मुस्लिम लीग ने अपने किस अधिवेशन में पृथक निर्वाचक मंडल की मांग की जिससे मार्ले मिंटो सुधार में जो है मान लिया गया। इसका सही आंसर आपको जो है सत्ताईस का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा, अमृतसर अधिवेशन हो जाएगा। बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अमृतसर अधिवेशन। निम्न में से किसका कार्य जो है जड़ों द्वारा अवशोषित जल तथा खनिज लवणों को पौधे के विभिन्न भागों तक जो है पहुंचाना है? देखिए इसका अट्ठाईस का आंसर देखेंगे तो आपका ये जाइलम होगा। क्या होगा? जाइलम। ऑप्शन नंबर जो है बी राइट हो, हो जाएगा, जाइलम। निम्नलिखित में से कौन सी एक जो है भेड़ की नस्ल है? देखिए नस्ल का आपका क्वेश्चन ये आ सकता है, तो आपको नस्ल, नस्ल जो है आपको देख करके जाना है। तो आप देखेंगे तो शाहबादी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पर बी राइट होगा। और भेड़ों की विभिन्न नस्ल देखेंगे तो आपका लोही है, कच्छी है, भकरवाल है, ठीक है। और गाय का देखेंगे तो आपका हो जाएगा गिर, सीरी, कॉन्क्रेज है, ठीक है, ये सब आपका गाय का है, साहिवाल है।
खिलाफत आंदोलन किससे किसके संबंधित था, है ना, किसके संबंधित था, किससे संबंध था? तो ये आपका हो जाएगा खलीफा की प्रभुता को संरक्षित करना, ऑप्शन नंबर जो है तैंतीस का बी राइट आंसर हो जाएगा खिलाफत आंदोलन। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन देख लेते हैं। बोला कि मानव की पसलियां डैश के साथ जो है जुड़ी होती हैं, किसके साथ ये आपके जुड़ी होती हैं? तो ये आपके हो जाएगा स्टर्नम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखेंगे चौंतीस का तो सी होगा। पसलियों की जो कुल हड्डियों की जो संख्या है दोस्तों ये आपका ट्वेंटी फोर हो जाएगा। और जत्रुक की बात करते हैं तो जत्रुक में हड्डियों की जो संख्या होता है वो आपका दो होता है। आगे गर्भ निरोधक दवाई के रूप में किस हार्मोन की गोलियां जो है खाई जाती हैं? गर्भ निरोधक, तो इसका सही आंसर आप देखेंगे तो आपका जो है एस्ट्रोजन होगा। क्या होगा? Oestrogen. Option number B right होगा, एस्ट्रोजन। भारत की जनसंख्या वृद्धि को निम्न में से विशिष्टकृत किया गया है, तो देखिए इसका उत्तर आपका हो जाएगा बच्चों व वृद्धों की संख्या में वृद्धि। ऑप्शन नंबर देखेंगे उनतालीस का तो हमारा यहाँ पर डी राइट होगा। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है सही सुमेलित नहीं है? जनजातीय विद्रोह और नेतृत्वकर्ता दिया गया है। चलिए देख लेते हैं इसका क्या सही है गलत हमारा क्या है। देखिए कोल विद्रोह की बात करते हैं, सिद्धू व कान्हो, यही हमारा दोस्तों गलत हो जाएगा। कोल विद्रोह का क्षेत्र जो है छोटा नागपुर पठार था। इस आंदोलन के लिए प्रमुख नेता जो है आपके बुद्धो भगत थे। क्या हो जाएगा? बुद्धो भगत। आगे हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी महासागरीय धारा हिंद महासागर से संबंधित है? देखिए हिंद महासागर से संबंधित है तो ये आपका हो जाएगा अगुलहास धारा हो जाएगा, बी इसका जो है राइट आंसर होगा। अब इसको समझते हैं दोस्तों। देखिए हिंद महासागर की धाराएं जैसे आपका दक्षिणी विषुवतीय धारा, मोजाम्बिक गर्म धारा, मेडागास्कर गर्म धारा, अगुलहास गर्म धारा, पश्चिमी ऑस्ट्रेलियाई ठंडी धारा, ये सब जो है आपका हो जाएगा। आगे प्रश्न है, बोला कि बौद्धों का प्रसिद्ध ताबो मठ किस घाटी में अवस्थित है? ताबो मठ जो है ये आपको कहाँ पर देखने को मिलता है? तो देखिए ये आपका हो जाएगा स्पीति घाटी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बयालीस का बी राइट होगा। ठीक है, आप इसको याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। किसी वस्तु का पूंजी तथा उत्पाद का अनुपात कितना आ, किसका माप है? ये आपका किसका माप है? देखिए उत्पादन की प्रति इकाई में निविष्ट पूंजी की राशि हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तिरालीस का तो हमारा यहाँ पर सी राइट होगा। मिजोरम में स्थित फावंगपुई राष्ट्रीय उद्यान को किस अन्य नाम से भी हम जानते हैं? तो देखिए ये आपको हो जाएगा नीला पर्वत उद्यान हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखेंगे चौवालीस का तो बी राइट होगा। शून्य भेदभाव दिवस जो है कब मनाया जाता है? शून्य भेदभाव दिवस ये हम कब मनाते हैं? देखिए इसका जब सही आंसर आप देखेंगे तो एक मार्च के दिन मनाते हैं, option number B right answer होगा एक मार्च। चौवनवें भारत अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में सत्यजीत रे लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से किसे जो है सम्मानित किया जाएगा? इसका सही उत्तर देखेंगे तो आपका माइकल डगलस होगा। क्या होगा? Michael Douglas, option number A right होगा।
चौदह अक्टूबर 2023 को भारत और श्रीलंका के बीच नौका सेवा डैश तक जो है शुरू किया गया है, नौका सेवा। तो देखिए इसका सही उत्तर आप देखेंगे तो नागपटन नागपटनी पट्टिनम से कांकेसुनथराई हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका जो है बी राइट होगा। चंद्रयान थ्री मिशन की सफलता के उपलब्ध है ना उपलक्ष्य में सरकार ने डैश को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस जो है घोषित किया है, राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस जो है घोषित किया है। तो इसका उत्तर देखेंगे तो आपका तेईस अगस्त होगा। क्या होगा? तेईस अगस्त, ऑप्शन नंबर डी। विश्व एथलेटिक्स ने इस वर्ष के एथलीट ऑफ द ईयर के लिए जो है किससे नामित किया है, किससे नामित किया है? तो नीरज चोपड़ा हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर जो है बी राइट होगा। आखिरी प्रश्न है इस सेट का कि दोस्तों F I D E world junior rapid शतरंज चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस में किसने जो है जीत हासिल किया है? तो ये आपके हो जाएंगे रौनक साधवानी, ऑप्शन नंबर जो है सी होगा। दोस्तों यहीं पर हमारा जो है सेट समाप्त होता है। इसमें आप देखेंगे तो गजब का एक व्याख्या दिया गया है जो कि आपके एग्जाम के लिए बेहतरीन होगा। ठीक है, इसमें आप देखेंगे तो एक क्वेश्चन का दस बीस पॉइंट आपका यहाँ पे ऐड किया गया जो कि आपके एग्जाम के लिए सोचिए ह्वेनसांग आपका ये टॉपिक देखेंगे तो आपका क्लियर हो जाएगा। दोस्तों आप ग्रुप में ज्वाइन होकर सब सेट बनाइए जो कि आपके लिए लाभदायक साबित होगा। अब देखिए अब आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा है और होली के बाद जो है इसमें आपका कार्य जो है शुरू हो जाएगा। वैसे कार्य जो है शुरू हो चुका है, बहुत जल्दी जो है इसका एग्जाम डेट आ जाएगा और इसका एग्जाम हो ही जाएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, जय हिंद।